राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Fertilizer ExperT में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही शानदार कॉम्बिनेशन के बारे में, और जिस कॉम्बिनेशन के बारे में आज मैं यहाँ पर आपको जानकारी देने वाला हूँ, इस कॉम्बिनेशन को आप चाहे तो आपकी सब्जी वर्गीय फसल हो, चाहे आपकी फल वर्गीय फसल हो, या फिर किसान भाइयों आपकी जो हमारी दाने वर्गीय फसलें होती हैं, इस तरह की फसल भी होगी, तो सभी फसलों पे यह कॉम्बिनेशन एक बहुत ही शानदार वाला रिजल्ट आपको निकाल करके देने वाला है। जी हां, आज हम बात करने वाले हैं NPK जीरो बावन चौंतीस, Chelated zinc, boron बीस परसेंट और जो हमारा सल्फेट ऑफ पोटाश यानी कि NPK 0 0 50 आता है इसके बारे में, यानी कि इन चारों के कॉम्बिनेशन के बारे में एक संपूर्ण जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। किस किस तरीके से कितनी कितनी डोज हमें लेनी है और साथ ही साथ इनका हमें क्या फायदा मिलने वाला है, पूरी जानकारी यहां पर मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें जिससे कि आपको एक सही और शानदार जानकारी मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं किसान भाइयों NPK जीरो बावन चौंतीस के बारे में कि आखिरकार ये क्या है, किस तरीके से कार्य करता है और फसलों की किस अवस्था पर हमें इसकी कितनी मात्रा लेनी है। तो NPK जीरो बावन चौंतीस के अंदर आपको नाइट्रोजन की मात्रा मिल जाती है जीरो परसेंट, फास्फोरस की मात्रा मिलती है बावन परसेंट और पोटास की मात्रा इसके अंदर मिल जाती है चौंतीस प्रतिशत, जो बहुत ही शानदार वाला कॉम्बिनेशन एक NPK का है। अगर इसका उपयोग हम अपनी फसलों के अंदर करते हैं तो हमारी फसल जो होती है उसकी जड़ों का निर्माण काफी तेजी के साथ होना शुरू हो जाता है। वजह क्या है? क्योंकि इसके अंदर जो बावन परसेंट हमें फास्फोरस देखने को मिलता है, फास्फोरस होने की वजह से जड़ों का निर्माण तेजी के साथ होता है, जड़ें अच्छी तरीके से नीचे की तरफ किसान भाइयों बैठना शुरू कर देती हैं और जब जड़ें नीचे की तरफ अच्छे से बैठती हैं तो हमारी फसल ऊपर की तरफ बहुत ही शानदार तरीके से अच्छी तरीके से ग्रोथ करना शुरू कर देती है, फसल हमारी हरी भरी होनी शुरू हो जाती है। तो आपको फास्फोरस का उपयोग करना चाहिए, लेकिन फास्फोरस का उपयोग करने का सबसे सही समय क्या है? इसके अंदर आपको किसान भाई पोटास भी देखने को मिल रही है जो चौंतीस परसेंट देखने को मिल रही है। पोटास होने की वजह से दाने भराव में काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा, आपकी फसल के ऊपर चमक अच्छे से आएगी, आपके जो फल होंगे या जो सब्जी होंगी उनके अंदर वजन आपको ज्यादा देखने को मिलेगा, उनकी सुंदरता किसान भाइयों काफी ज्यादा बढ़ जाती है। तो ये भी फायदा इसका मिलता है। तो जीरो बावन चौंतीस को उपयोग करने का जो बिल्कुल प्रॉपर और सही समय है वो है किसान भाइयों जिस समय पर हमारी फसल के अंदर फूल बन रहे हों, फूल बनने से लगभग चार से पांच दिन पहले, एक सप्ताह पहले यदि आप जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे अपनी फसल के अंदर कर देते हैं तो इससे हमारी फसल की ग्रोथ में चार चांद लग जाते हैं। तो फूल बनने से चार से पांच दिन पहले आपको इसका स्प्रे करना चाहिए, क्योंकि किसान भाई जो हमारी सब्जी वर्गीय फसलें हैं या हमारी फल वर्गीय फसलें हैं, इन फसलों के अंदर क्या होता है कि पहले आपने सब्जी तोड़ ली, सब्जी तोड़ने के बाद फिर फल आ रहे हैं, फल आते रहते हैं, सब्जियां टूटती रहती हैं, तो लगातार कंटिन्यूटी इनके अंदर जो है फल और फूल बनते रहते हैं। तो इनके अंदर आपको इसका स्प्रे दो बार भी आप कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी और शानदार पैदावार ये आपको निकाल करके दे सकता है। तो NPK जीरो बावन चौंतीस की जो मात्रा आपको लेनी है वो कितनी लेनी है, तो NPK जीरो बावन चौंतीस की मात्रा किसान भाइयों आपको एक एकड़ की डोज में आपको बता रहा हूं, एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यदि आप जीरो बावन चौंतीस को लेते हैं तो ये शानदार वाले रिजल्ट आपको किसान भाइयों निकाल करके दे सकता है। अब बात कर लेते हैं, अगर हम प्रति लीटर की बात करें तो प्रति लीटर किसान भाइयों लगभग पांच से लेकर छह ग्राम के आसपास तक आप NPK जीरो बावन चौंतीस को लेकर के मिक्स करके इसका स्प्रे कर सकते हैं। तो ये बात हो जाती है जीरो बावन चौंतीस के बारे में। लेकिन इसके साथ हम अच्छा कॉम्बिनेशन क्या है, इसके साथ में और हम क्या मिला सकते हैं, तो जीरो बावन चौंतीस के साथ यदि किसान भाइयों आप बोरोन को मिला दे, मिला लेते हैं, जो बोरोन हमारा ट्वेंटी परसेंट में आता है, बीस परसेंट में आता है, तो आपको और भी शानदार वाले एक बेहतरीन रिजल्ट किसान भाइयों देखने को मिल जाएंगे। तो बोरोन की कितनी मात्रा लेनी है, बोरोन की मात्रा किसान भाइयों आपको प्रति एकड़ सौ से लेके एक सौ पचास ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप यदि बोरोन ले लेते हैं तो ये बेहतरीन वाले रिजल्ट आपको निकाल करके देगा। बोरोन की कमी यदि फसल के अंदर आती है तो बोरोन की कमी आते ही हमारी फसल के अंदर जो होता है किसान भाइयों फूल ड्रॉपिंग की समस्या आती है, फलों के गिरने की समस्या आती है। साथ ही साथ जो हमारे फल होते हैं, फूल होते हैं, ये भी किसान भाई टूट टूट के गिरने लगते हैं, फल जो है हमारे किसान भाइयों फटने भी शुरू हो जाते हैं। तो ये सारी दिक्कतें बोरोन की कमी के कारण आती है। तो बोरोन की मात्रा लेनी है सौ से लेकर डेढ़ सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। तो ये बहुत ही अच्छा वाला कॉम्बिनेशन आपके लिए बन जाता है। अब बात करते हैं किसान भाइयों हमारे जिंक की, कि क्या इसके अंदर हम Cheleted Zinc मिला सकते हैं या फिर नहीं, क्योंकि फसल के अंदर हमने फास्फोरस भी डाल दिया, पोटास भी डाल दिया, साथ में किसान भाइयों हमने उसके अंदर बोरोन भी डाल दिया। अगर हम जिंक भी इसके अंदर डाल देते हैं तो हमारी जो पैदावार थी उस पैदावार के अंदर पांच से लेके पंद्रह परसेंट तक की बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। तो Cheleted Zinc की मात्रा हम इसके अंदर कैसे ले सकते हैं, क्या हम इसे मिला भी पाएंगे या फिर नहीं मिला पाएंगे। तो Cheleted Zinc जो हमारी बारह परसेंट भी देखने को मिल जाती है, इसे भी आप इसके अंदर मिला सकते हैं। लेकिन इसकी कितनी मात्रा मिलाई जाएगी, इसकी मात्रा आप ऐसे मान लीजिए एक एकड़ खेत के लिए सौ से लेकर डेढ़ सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यदि आप इसे लेते हैं और इसे भी इन्हीं पानी के अंदर मिक्स कर लेते हैं, इसी घोल के अंदर आप इसे मिक्स कर लेते हैं, तो ये भी आपको बहुत ही शानदार वाले बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट निकाल करके देगा। तो इन तीनों का जो कॉम्बिनेशन होता है इससे आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे। एक तो किसान भैया जड़ों का निर्माण अच्छे से हो जाता है, फलों की संख्या बढ़ जाती है, फूलों की संख्या बढ़ जाती है, फल और फूल नीचे गिरते नहीं है, फल हमारे बिल्कुल भी फटेंगे नहीं। साथ ही साथ जिंक जब इसके अंदर डाल देते हैं तो फसल के ऊपर शाइनिंग बनी रहती है, पैदावार में दस से पंद्रह परसेंट तक की बढ़ोतरी देखने को मिल जाती है। तो एक तरीका तो आपका हो जाता है ये। दूसरा, कुछ किसान भाई क्या करेंगे, वो स्प्रे नहीं करना चाहते हैं, वो ड्रिप विधि से इन सभी को देना चाहते हैं। यदि आपको ये ड्रिप विधि में देना है तो ड्रिप विधि में देने का इसका क्या तरीका है, तो ड्रिप विधि के लिए आपको तीन से लेकर चार किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से NPK जीरो बावन चौंतीस को ले लेना चाहिए। दूसरा, यदि हम बात कर लेते हैं बोरोन की, तो ढाई सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको बोरोन की मात्रा यहां पर बीस परसेंट वाले की ले लेनी चाहिए। बात करते हैं Cheleted Zinc की, तो Cheleted Zinc को भी आपको ढाई सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले लेना चाहिए। इस तरीके से इन तीनों का यह कॉम्बिनेशन आपका बन जाता है। इन तीनों को आप अच्छी तरीके से ड्रिप विधि के द्वारा पूरे खेत के अंदर इसे चलाएंगे तो बेहतरीन वाले शानदार रिजल्ट ये आपको निकाल करके दे सकता है। तो ये तो आपको फार्मूला बन जाता है NPK जीरो बावन चौंतीस, बोरोन और Cheleted जिंक का। अब बात करते हैं npk 0 0 50 के बारे में कि हम यदि हम npk 0 0 50 डालना चाहते हैं तो उसका उपयोग हम किस तरीके से कर पाएंगे। तो यहां पर आपको npk 0 52 34 को हटा देना है और npk 0 0 50 को इसी के अंदर आपको मिक्स कर लेना है। तो ये भी आपको एक बहुत ही शानदार वाला रिजल्ट निकाल करके देगा। लेकिन इसके लिए आपको हमेशा ध्यान रखना है, जो फसलें हमारी दाने वर्गीय हैं, जैसे गेहूं की फसल हो गई, धान की फसल हो गई, या फिर अन्य हमारी जो दाने वर्गीय फसलें हैं, उन फसलों के अंदर जब दाने भराव का समय आ जाता है, दाना भरना शुरू हो जाता है, बालियां उनके अंदर बन जाती हैं, उस समय पर यदि आप सल्फेट ऑफ पोटास यानी कि npk 0 0 50 को मिक्स करके इसका स्प्रे आप करते हैं तो बहुत ही बेहतरीन वाले कमाल के रिजल्ट आपको ये निकाल करके देगा। दाने का भराव अच्छी तरीके से होगा, दाना आपका बिल्कुल भी सिकुड़ेगा नहीं, दाना आपका बिल्कुल भी पिचकेगा नहीं। तो ये वाला कार्य आप कर सकते हैं। इसे भी किसान भाई यदि आप ड्रिप विधि से देना चाहते हैं तो इसकी मात्रा भी 3 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप अपनी फसलों के अंदर लगा सकते हैं। हमेशा ध्यान रहे, जब आप ड्रिप में देंगे तो ड्रिप में इनकी मात्रा बढ़ जाती है तो रिजल्ट आपको और भी ज्यादा अच्छे देखने को मिल सकते हैं। यदि आप स्प्रे करते हैं तो मात्रा थोड़ी कम हो जाती है, रिजल्ट इसमें भी अच्छे मिलेंगे, लेकिन हो सकता है कि ड्रिप के मुकाबले थोड़े कम रिजल्ट देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से कंप्लीट मैंने आपको ये पैकेज बता दिया है, कंप्लीट ये फार्मूला आपको बता दिया है, जो बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी फसल की ग्रोथ भी करवाएगा, फसल की पैदावार को भी बढ़ाएगा और फसल के ऊपर अच्छी तरीके से ग्रोथ करने में आपकी शानदार मदद करेगा। तो उम्मीद है मेरी ये जानकारी, मेरी ये वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज्यादा से ज्यादा किसान भाइयों तक मेरी इस वीडियो को आप शेयर करें। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मेरे सभी प्यारे किसान भाइयों को राम राम जी।